Hey guys welcome to electronics project. तो गाइस यार आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जब भी हम कोई Amplifire बनाते हैं तो अक्सर हम जो है उसमें एक ब्लूटूथ मॉड्यूल या फिर ब्लूटूथ की जो चिप आती है उसको हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं अपने Amplifire में। तो वहाँ पे सबसे बड़ी problem ये आती है कि उसमें जो है Humming होती है। हम जब भी अपना speaker कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे जो है Humming की साउंड आती ही रहती है और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि इरिटेट कर देती है Humming की साउंड। तो आखिर इस Humming की साउंड को हम किस तरह से कम कर सकते हैं या फिर मान लो कि हम जो है उसको बिल्कुल बंद ही कर सकते हैं, वो किस तरह से करना है, आज की स्टूडियो में हम यही बात करने वाले हैं। और अगर आप छोटा Amplifire बना रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है और अगर आप बड़ा बना रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे ये दिखाता हूँ कि ये जो है तीन यहाँ पे पीसीबीज़ हैं मेरे पास, जो कि आप इजीली समझ पा रहे होंगे। ये है Amplifire की पीसीबी, ये है यहाँ पे ब्लूटूथ मॉड्यूल और दूसरा है यहाँ पे एम पी थ्री मॉड्यूल, ठीक है। इसको कार्ड भी बोलते हैं, कुछ ब्लूटूथ कार्ड भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये है मेरे पास। और यहाँ पे आप गाइस देखिए कि इस इनमें जो है मैंने यहाँ पे एक कैपेसिटर को कनेक्ट किया हुआ है, इसमें भी किया हुआ है, इसमें भी किया हुआ है और इसमें भी किया हुआ है, ठीक है। तो गाइज मैंने जो है कुछ दिनों पहले यहाँ पे एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको चालीस चवालीस आईसी का जो बोर्ड है उसको टेस्ट करके दिखाया था। तो उस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा लोगों के कमेंट्स आई हैं कि भाई आपका जो ये चालीस चवालीस आईसी का बोर्ड है उसमें काफ़ी ज़्यादा Humming हो रही है, तो आप भी इसका कोई सोल्यूशन बताएं। तो आज की वीडियो में यही सोल्यूशन है। तो चलिए जल्दी से कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट किए। तो गाइस यार Humming का तो एक ही सॉल्यूशन है, आप इजीली इसको कर पाएंगे। जब भी आप गाइज कोई भी ब्लूटूथ कार्ड या फिर एम पी थ्री कार्ड जब भी आप किसी Amplifire में कनेक्ट करते हैं, और ये पॉसिबल ही है कनेक्ट करना क्योंकि इससे ही ऑडियो हम देते हैं ज़्यादातर। छोटे Amplifire में हम जो है यूएसबी तो कभी-कभी कनेक्ट कर लेते हैं, पर जब हम Amplifire बनाते हैं तो या तो ये वाला कार्ड लगाते हैं या फिर अगर छोटा बना रहे हैं तो इस तरह का हम ब्लूटूथ ये जो चिप है ये इस तरह की लगा देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जब भी आपके उस Amplifire में Humming हो रही है तो आप जो है वहाँ पे कहाँ कहाँ पे आपको एक तो कैपेसिटर आपको किस तरह से लगाना है, चलिए वो भी मैं आपको यहाँ पे जल्दी से बता देता हूँ। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये कार्ड मैंने जो है अपने चालीस चवालीस आईसी में बोर्ड में यूज़ किया था, तो काफ़ी ज़्यादा Humming हो रही थी उसमें। तो मैंने क्या किया, मैंने जो है यहाँ पे एक कैपेसिटर को कनेक्ट कर दिया, वो भी जहाँ से सप्लाई हम लेते हैं। ये जो है हमारा कार्ड पाँच वोल्ट से चलता है, सभी को पता है, ठीक है। यहाँ से पाँच वोल्ट दी जाती है इसमें, प्लस माइनस देख सकते हैं यहाँ पे वीसीसी और ग्राउंड लिखा हुआ है। चलिए थोड़ा जूम करता हूँ। और तो हमें क्या करना है, हमें जो है इसको वहीं पे ही कनेक्ट करना है जहाँ से हम सप्लाई देते हैं, ठीक है। हम पाँच वोल्ट यहाँ से देते हैं। अब चाहे आप इसको अठहत्तर जीरो पाँच के आईसी से दें या फिर आप किस इसको आपके पास जो मोबाइल चार्जर होता है उससे दें, आप किसी से भी दें, पर ये आपको कैपेसिटर यहाँ पे लगाना ज़रूर पड़ेगा। और आपको ध्यान रहे, आपको ये जो कैपेसिटर है ये प्लस माइनस देख के ही लगाना है, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये माइनस है, ये माइनस का पॉइंट है तो हमने माइनस लगाया, ये प्लस है इधर का तो हमने यहाँ पे प्लस लगाया। इस तरह से ही आपको ब्लूटूथ मॉड्यूल में भी लगाना है और वहीं पे ही लगाना है आपको जहाँ पर जहाँ पर आप सप्लाई देते हैं, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे वीसीसी और यहाँ पे ग्राउंड, ठीक है। ये रहा हमारा ग्राउंड और ये रहा हमारा वीसीसी, ठीक है। तो जब आप इनको यहाँ पे लगाने के बाद इसको अपने Amplifire में कनेक्ट करेंगे तो आप गाइस देखेंगे कि आपकी इसमें जो है 80 से 90 परसेंट जो Humming है वो खत्म हो जाएगी अपने आप ही। और गाइस साथ ही साथ हमारे कुछ सब्सक्राइबर भाइयों का यहाँ पे ये भी सवाल रहता है कि भाई जब भी हम इन Amplifire को मिला के और इस मॉड्यूल को मिला के जब भी हम कोई एक छोटा सा speaker बनाते हैं ब्लूटूथ speaker साथ में, ठीक है, जब हम कनेक्ट करते हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि इसमें से जो है बीच बीच में से जो ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी है वो टूट जाती है और हमारा speaker एकदम से बंद हो जाता है और फिर से कनेक्ट हो जाता है वो, तो आखिर उसका क्या सोल्यूशन है। तो गाइज अगर इस कैपेसिटर को आप इस प्लेट के ऊपर और इस Amplifire की पीसीबी के ऊपर अगर लगाते हैं तो आपकी ये जो है problem भी साथ ही साथ सोल्व हो जाएगी, क्योंकि ये जो है पहले से ही करंट को स्टोर कर लेता है और जब जैसे ही आपका वो कनेक्ट वहाँ से कट होता है ब्लूटूथ तो वो कट नहीं होने देगा, क्योंकि ये जो है एकदम से डिस्चार्ज होना स्टार्ट कर देगा और आपको आपके सर्किट को पूरी सप्लाई मिल जाएगी, जिससे आपका सर्किट यहाँ से बंद नहीं होगा। तो गाइज इस कैपेसिटर को लगाने के आपके दो फायदे हैं यहाँ पे, जो कि मैंने आपको दोनों ही बता दिए हैं। एक तो Humming नहीं आएगी इसमें और दूसरा आपका ये बार बार डिस्कनेक्ट नहीं होगा आपके मोबाइल से। तो गाइज यार आज की वीडियो कैसी लगी आपको प्लीज़ comment कर देना और साथ ही साथ यार इस, इस छोटी सी वीडियो के लिए एक लाइक तो कर देना ज़रूर से, और अगर आप चैनल को ऊपर नए हैं तो चैनल को विजिट करके Subscribe करना मत भूलना। साथ ही साथ Instagram पे जाके फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ पे जो है सबसे पहले आपको पता चल जाता है कि आखिर अब यूट्यूब के ऊपर कौन सी वीडियो आने वाली है। तो जाओ जाके वहाँ पे भी फॉलो करो।